कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्स राहूल गांदी इस वक्त भारत जोडो यात्रा कर रहे हैं आज इस यात्रा का 57 दिन था हर दिन इस यात्रा से जुड़ी चीजे सामना रही है अभी तक एक दिन पहले ही इस यात्रा में अभीनेत्री और फिलमकार पूजा भट भी सामिल हुई इस दोरान वो राहूल गांदी और अन्य लोगों के साथ यात्रा में पेदल चली इस दोरान के कई वीडियो भी सामना आए जिसमें दोनों को चर्चा करते देखा गया गोंग्रेस को हाली में अपना नया अध्यक्स मिला है जो 20 साल बाद पहली बार ऐसा हुआ है जब गोंग्रेस पार्टी को गांधी परिवार से बाहर का अध्यक्स मिला है 80 साल के मलिकारजुन खडगे के हातों में इस वक्त पार्टी की कमान है इस वक्त मलिकारजुन खडगे पार्टी की आंत्री के खामियों को दूर करने में लगे हैं तो वहीं राहुल गांदी भारत जोडो यात्रा के जरिये लोगों को अपनी तरफ लाने में जुटे हैं इस सियात्रा के बीच राहूल गांदी लोगों से मिल रहे हैं उनके साथ बाते कर रहे हैं बीते दिनों राहूल गांदी के कई ऐसे वीडियो सामना आये हैं जिसमें वो कभी बकरी को सिर पर उठाए बहे हैं तो किसी वीडियो में वो बच्चों को गोद में लिए दिखे, तो कभी नोका दोड करते, इसके अलावा भी राहूल गांदी के कई वीडियो देखे गए, अब जो लेटेस्ट वीडियो राहूल गांदी का वाइरल हो रहा है, इसमें वो खुद चाबुक मारते नजरा रहे ह देखा जा रहा है कि राहुल गांदी लोगों के बीच घिरेवे हैं। वहां कुछ लोग मोजूद हैं जिनके हाथ में चाबुक है। उन में से एक व्यक्ति खुद को चाबुक मारता है। इसके बाद वीडियो में आगे राहुल गांदी भी अपने हाथों में चाबुक लेकर खुद को मारते दिखाई देते हैं। अब राहुल गांदी का खुद को चाबुक मारने वाला वीडियो खूब वाइरल हो रहा है। लोग इस वीडियो को देखने के बाद मज़ेदार रियक्षन भी दे रहे हैं। अब चलिए आपको दिखाते हैं राहुल गांधी के इस वीडियो पर लोग क्या कुछ बोल रहे हैं। एक यूजर ने राहूल गांधी का वीडियो देखने के बाद रिपलाई करते भी लिखा, नोटंग की बाज बेसरम आद्मी, इसको उन लोगों को पकड़ के जोरदार मारना चाहिए था, गर भी हिंदु नाम के एक यूजर ने राहूल गांधी के इस वीडियो पर कमेंट कर कमेंट सेक्शन में जरूर बताए, धन्यवार